जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है अध्याय नौ राजविद्या राजगुहे योग श्लोक टाइस सुभा सुभः फलै ही येवं मोक्ष्यसे कर्मबंधनै ही सन्यासयोगयुक्तात्मा विमुक्तो माम वुपईश्यसी वूम् गीताचारे श्रीकृष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को राजविद्या राजगुहे योग सिखा रहे हैं परमात्मा कह रहे हैं अर्जुन अपनी सभी सांसारिक और वैदिक गतिविद्या मेरी सेवा के रूप में करो और अपनी सभी गतिविद्या मुझे अर्पित करो फिर भले ही वे कर्म तुम्हें कुछ सुख और तुम्हें कुछ दुख लाएं भले ही वे कर्म या गतिवी दियां तुम्हें बांदे चुकि तुम उन सभी कर्मों को मेरी पूजा और मेरी सेवा के रूप में कर रहे हो तुम उन सुखो और उन दुखो से अभी भूत नहीं होगे तुम उदास नहीं होगे और वे कर्म तुम्हें बांदेंगे नहीं तुम उस कर्म बंधन से मुक्त हो जाओगे और मुझे प्राप्त करोगे इसी तरह श्रीक्रिष्ण पर्मात्मा हमें आश्वाशन दे रहे हैं कि यदि हमारी सभी गतिवीदिया उनकी पूजा के रूप में की जाती है और यदि हमारी सभी गतिवीदिया उन्हें सर्वम श्रीक्रिष्ण पर्मस्तू कहकर समर्पित की जाती है तो कोई भी कर्म हमें नहीं बाढ़ सकता और उन कर्मों से उतन कोई भी सुख या दुख हमें प्रभावित नहीं करेगा श्रीकृष्ण परमात्मा की सला को याद करते हुए और अपनी सभी गतिवीदियों को श्रीक्रिष्ण परमात्मा को अर्पित और समर्पित करते वे श्रीक्रिष्ण परमात्मा या श्रीमन नारायन के प्रती समर्पन करते वे आईए हम प्रयास करें श्रीक्रिष्ण परमात्मा के वचनों को स्लोक के रूप में ज्यों का त्योंद दोरानिक सुभा सुभफले रेवं मोक्षियसे कर्म बंधनेही सन्यासयोग युक्तात्मा विमुक्तो माम वुपैश्यसी स्रीमन नारायना करिश्ये वचनम्तवा श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीकृष्यन परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में आठ कार्य करने के लिए दिया गया है श्रीकृष्यन कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा श्रीकृष्यन परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिश्ये वचनम तवा जिसका अर्थ है कृष्यन मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीकृष्यन ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आएए प्रमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ करमों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो प्रमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याय हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इन्हें अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीकृष्ण को अपना वचन देते हुए आए हम सभी श्रीकृष्ण की सुंदर चेहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद कानुभव करें जै श्रीमन नारायन ये है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूँगा और आपके बारे में सोचूँगा हमारा दूसरा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने सला दी मैं हमेशा आपका भक्त रहूँगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूँगा हमारा चौथा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पांच हुआ वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके शब्द मा मे कम सरणम रज़ याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं, मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमत नारायन आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा किये और आशिरवाद दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमत नारायन आपने सारी मानवता को गीता प्रदान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अपरिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये है प्रती दिन श्रीमत नारायन को यह वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पुजा है आएए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे श्रीमन नारायन करिशे वचनम तव जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वम श्री कृष्णार प्रणनस्तू जै श्रीमन नारायन सुभा सुभफलैही येवं मोक्ष्यसे कर्मबंधनैही सन्यासयोगयुक्तात्मा विमुक्तो माम विमुक्तो माम वुपैश्यसी वूम् सुभा सुभफलैही येवं मोक्ष्यसे कर्मबंधनैही सन्यासयोगयुक्तात्मा विमुक्तो माम वुपैश्यसी स्रीमन नारायना करिश्गे वचनम्तवा जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोद हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायनस्त्रम का पाठ करें नारायनस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायनस्त्रम वेबसाइट पर जाएं जो की है www.narayanastram.org और रिजिस्ट्रेशन में अपना नाम और इमेल प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई इमेल पर आपको नारायनस्त्रम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायनस्त्रम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भकतों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायनस्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्णु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारण परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन